Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं forensic facial reconstruction के बारे में। बेसिकली आज हम समझेंगे कि फेशियल रिकंस्ट्रक्शन क्या होता है, इसकी बहुत ही छोटी सी हिस्ट्री भी डिस्कस करेंगे और साथ में फेशियल रिकंस्ट्रक्शन के लिए आपको कुछ मार्कर्स की रिक्वायरमेंट होती है, कुछ लैंडमार्क्स होते हैं, तो वो क्या-क्या होते हैं ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली ये इसका फर्स्ट पार्ट है, इसको हम टोटल थ्री पार्ट्स में कवर करेंगे, जिसमें ये वाले पार्ट में हम इसके बेसिक को समझेंगे और इसके जो मेजर आपका इंपॉर्टेंट पोर्शन हो जाता है लैंडमार्क्स का, उनको हम समझेंगे। और इसके बाद में जो सेकंड पार्ट आएगा वहाँ पर हम इसके जो टाइप्स होते हैं फेशियल रिकंस्ट्रक्शन के, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं और ये समझ लेते हैं कि फेशियल रिकंस्ट्रक्शन होता क्या है। सो बेसिकली फेशियल रिकंस्ट्रक्शन एक मेथड होता है जो कि फोरेंसिक फील्ड में जनरली यूज़ किया जाता है, जहाँ पर आपकी जो स्केलेटन रिमेन्स मिलते हैं, जो भी स्कल मिलता है, तो वो अगर बहुत ही मतलब अनआइडेंटिफाइड है, वहाँ पर आपकी बिल्कुल भी सिर्फ और सिर्फ स्केलेटन बचा हुआ है, उसमें कुछ भी टिश्यूज़ वगैरह अवेलेबल नहीं है, आप उसको पहचान नहीं पा रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपको ज़रूरत होती है उस स्कल को रिकंस्ट्रक्ट करना। रिकंस्ट्रक्ट करने का मतलब है आपको एक स्ट्रक्चर मिला है, कुछ इस तरह का आपको स्कल मिला है जहाँ पर आपके सिर्फ और सिर्फ स्कल है, वहाँ पर आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आपको इसको पूरा वापस से रिकंस्ट्रक्ट करना होता है। उसके लिए अलग-अलग क्ले या फिर अलग-अलग मटेरियल्स यूज़ करे जाते हैं और उस मटेरियल का यूज़ करते हुए प्रॉपर किस जगह पर कितनी थिकनेस होनी चाहिए, कहाँ पर कितने टिश्यूज़ होने चाहिए, उस अकॉर्डिंग पूरे स्कल के ऊपर वो क्ले या फिर जो भी मटेरियल हम यूज़ करेंगे उसको लगाते हैं और उससे प्रॉपर आपका एक फेस जिस तरह से होता है उस तरह का आपको नज़र आने लगता है। ठीक है, तो यही प्रोसेस होती है जिसको हम बोलते हैं फेशियल रिकंस्ट्रक्शन। अब यहाँ पर एक चीज़ समझने की और है कि ऐसा क्या होता है स्कल में कि हम सिर्फ स्कल को रिकंस्ट्रक्ट कर लेंगे तो उससे हमें क्या बेनिफिट होगा। सो बेसिकली इतना तो सभी को पता होता है कि हर एक इंडिविजुअल का जो फेशियल स्ट्रक्चर होता है वो डिफरेंट होता है, हर एक इंडिविजुअल का जो फेस होता है वो यूनिक होता है, वो उसकी इंडिविजुअल आइडेंटिटी होती है। ठीक है, और ये आपको सिर्फ देखने भर से भी मालूम चल जाता है, लेकिन अगर इसमें हम थोड़ा सा क्लोज एनालिसिस करें तो जो आपके, अम, स्कल के, जो आपके फेस के मेजरमेंट्स होते हैं, आपके आई टू आई के बीच में जो डिस्टेंस होती है, जो आपका आई से नोज तक की डिस्टेंस होती है, तो वो सभी का आपका डिफरेंट डिफरेंट होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम मान के चलें ये किसी इंडिविजुअल का हेड है, ये नोज़ है, ये माउथ है, ठीक है, तो अब यहाँ पर एक ट्रायंगल बनता है, यानी कि ये वाला पोजीशन ये वाली पोजीशन और नोज़ के जस्ट नीचे ये जो ट्रायंगल होता है ये हर एक इंडिविजुअल का यूनिक होता है, डिफरेंट होता है। और बर्थ टू डेथ मतलब जब तक आपकी लाइफ है, जब तक आप जिंदा हैं या मर भी गए हैं, डेथ भी हो गई है, बट जो आपकी ये ट्रायंगल बनता है, ये ट्रायंगल की जो आपका मेजरमेंट आता है वो आपका यूनिक रहता है। यूनिक का मतलब है यूनिक रेशियो में रहता है। जैसे कि जब आप छोटे बच्चे थे तो आपका, अ, जो ये ट्रायंगल बनेगा उसका साइज़ कम होगा, जब धीरे धीरे बड़े होते जाएंगे तो ये ट्रायंगल का साइज़ बढ़ता जाएगा, लेकिन जो इसका रेशियो रहेगा वो रेशियो आपका सेम रहता है। ठीक है, तो ये हर एक इंडिविजुअल के फेस की इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो जाता है। इसी तरह से काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसका आपको इसमें एनालिसिस करनी होती है। उसके अलावा हम बात करें फेशियल रिकंस्ट्रक्शन की, तो ये यूजुअली परफॉर्म किया जाता है स्कल्प्टर के द्वारा विद द हेल्प ऑफ एक जो फोरेंसिक एंथ्रोपोलॉजिस्ट होते हैं उनकी हेल्प से ये काम किया जाता है। और जो स्कल्प्टर होता है वो एक तरह का एक्सपर्ट होता है फेशियल एनाटॉमी में। ठीक है, तो ये कुछ आपके बेसिक हो गए। आगे चलते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं कि जो फोरेंसिक फेशियल रिकंस्ट्रक्शन होता है तो ये क्या होता है। So forensic facial reconstruction same वही चीज़ है जो अभी तक हमने फेशियल रिकंस्ट्रक्शन में समझी थी। अब यहाँ पर फोरेंसिक फेशियल रिकंस्ट्रक्शन को हम फोरेंसिक फेशियल अप्रॉक्सीमेशन भी कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर हम जो स्कल हमको मिलता है उसके ऊपर जब हम लेयरिंग करते हैं, जो मटेरियल होता है, जो भी क्ले रहती है उससे, तो उसमें आप एक अप्रॉक्सीमेट बना सकते हैं। कई बार एग्जैक्ट उतना नहीं हो पाता है। अब उतना एग्जैक्ट क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि यहाँ पर जो टिश्यू डेप्थ मार्कर्स हम यूज़ करते हैं कई बार उनको लगाने में गड़बड़ हो जाती है या फिर उनकी प्रॉपर पोजीशनिंग में गलत हो जाता है, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। अब ये टिश्यू डेप्थ मार्कर क्या होते हैं इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे जब हम इनके टाइप्स को समझेंगे और फेशियल रिकंस्ट्रक्शन कैसे करते हैं इसको समझेंगे, तो वहाँ पर चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। ठीक है, अब ये फोरेंसिक फेशियल रिकंस्ट्रक्शन होता क्या है? It is a technique used to help, यानी कि एड का मतलब होता है help, used to help in building an alive face out of skeleton remains of an unknown identity and reproduction of facial features is based upon the soft tissue thickness over the underlying bony structure of the skull for the purpose of identifying an unknown person. तो यहाँ पर जो भी अननोन आपको स्केलेटन मिलता है, अननोन स्कल मिलता है, उस स्कल को फिर से अलाइव करने के लिए आपको सॉफ्ट टिश्यू की थिकनेस के बेसिस पर वापस से उस बोनी स्ट्रक्चर जो होता है स्कल का, उसको वापस से रिकंस्ट्रक्ट करना होता है with the help of clay, या फिर आप मॉडलिंग क्ले बेसिकली यहाँ पर यूज़ करी जाती है। इसके अलावा आप दूसरा कोई भी मटेरियल यूज़ कर सकते हैं। अब मटेरियल क्या होता है इसको भी हम आगे देखेंगे। सो, यहाँ पर इतना तो हो गया कि फेशियल रिकंस्ट्रक्शन की डेफिनेशन क्या है, तो ये आपकी प्रॉपर डेफिनेशन लिखी है, और बाकी इसको हम फोरेंसिक फेशियल अप्रॉक्सीमेशन भी कहते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अभी आगे चलते हैं और यहाँ पर इसकी छोटी सी हिस्ट्री है, इसको हम देख लेते हैं।
सो जो फर्स्ट टाइम फेशियल रिकंस्ट्रक्शन किया गया था वो एक जर्मन एनाटॉमिस्ट थे विल्हेम हिस। ये साइंटिस्ट का नाम है, तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है कि फर्स्ट टाइम फेशियल रिकंस्ट्रक्शन किसने किया था, तो ये साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने किया था। किस ईयर में किया था? 1885 में किया था। नेक्स्ट है वेलकर एक साइंटिस्ट थे जो कि जर्मन फिजियोलॉजिस्ट एंड एनाटॉमिस्ट हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने एंथ्रोपोलॉजिकल एंथ्रोपोमेट्रिकल लैंडमार्क्स का यूज़ करा था फेस पर और मेजर करा था डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन, मतलब कि जो टिश्यूज़ हैं वो कितना आपकी उसमें थिकनेस है और जो आपके आपके फेस में जो लैंडमार्क्स होते हैं वो इन दोनों चीज़ों का यूज़ करते हुए इन्होंने फेशियल रिकंस्ट्रक्शन किया था। साइंटिस्ट थे, इनका नाम था वेलकर, तो इसी वजह से इस मेथड को वेलकर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन टेक्निक बोला गया था। इनकी टेक्निक में था क्या, इन्होंने फेशियल रिकंस्ट्रक्शन को थोड़ा सा और एक तरह से कह सकते हैं एक्यूरेसी के लिए इन्होंने एंथ्रोपोमेट्रिकल लैंडमार्क्स यूज़ करे थे। एंथ्रोपोमेट्रिकल लैंडमार्क्स उम्मीद करती हूँ आपको पता होगा, बट नहीं भी पता है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी इसी वीडियो में आगे हम देखेंगे कि लैंडमार्क्स होते क्या हैं। ठीक है, अब जो लैंडमार्क्स होते हैं उसके साथ साथ जो हमको डेप्थ रखनी है, डेप्थ यानी कि जो हमको थिकनेस रखनी है टिश्यूज़ की, वो कितनी होनी चाहिए, उसका भी प्रॉपर इन्होंने यूज़ करा था। तो इसी वजह से इस टेक्निक को इन्होंने नाम दे दिया वेलकर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन टेक्निक। तो ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर बन सकता है कि वेलकर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन टेक्निक ये एक साइंटिस्ट ने दी थी जिनका नाम था वेलकर, जो कि जर्मन फिजियोलॉजिस्ट और एनाटॉमिस्ट थे। तो इनकी इस टेक्निक में क्या डिफरेंट था, क्या इन्होंने यूनिक चीज़ यूज़ करी थी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से जितने भी मैंने यहाँ पर हिस्ट्री में पॉइंट्स डाले हैं इनको बहुत फोकस के साथ में समझ लीजिएगा, अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा, क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। अभी हम आगे चलते हैं और यहाँ पर थोड़े से और पॉइंट्स हैं। सो बेसिकली 1946 में विल्टन मारिया क्रॉगमैन, इन्होंने फाइव बेसिक प्रिंसिपल्स दिए थे, फाइव बेसिक प्रिंसिपल्स को डिफाइन किया था to modify the method of reconstruction of soft tissues of the face, that is relation to the eyeball to orbit, shape of nose tip, ear location, mouth width and ear length. तो ये साइंटिस्ट थे क्रॉगमैन। क्रॉगमैन के नाम से आपने जनरली सुना होगा, इनका फुल नेम है विल्टन मारिया क्रॉगमैन। 1946 में इन्होंने फाइव बेसिक प्रिंसिपल के बारे में बताया था। जब हम रिकंस्ट्रक्ट करते हैं तो जो टिश्यूज़ आपको यूज़ करने होते हैं, बेसिकली जो टिश्यूज़ की डेप्थ और इनका पूरा स्ट्रक्चर आपको तैयार करना होता है, तो उसके लिए जो आप यूज़ करते हैं मटेरियल, तो उसके लिए क्या बेसिक प्रिंसिपल्स होने चाहिए। तो यहाँ पर जो आई बॉल का रिलेशन होता है ऑर्बिट के साथ में, शेप जो होता है नोज़ का, मतलब नोज़ टिप का जो शेप होता है, ईयर की जो लोकेशन है, माउथ का जो विड्थ है और जो ईयर की लेंथ है, तो इन पांच बेसिक प्रिंसिपल पर इन्होंने रिकंस्ट्रक्ट करने के बारे में बताया था।
आगे चलते हैं तो कंप्यूटराइज्ड रिकंस्ट्रक्शन जो है इसको first time London college university में स्टडी किया गया था 1980 में, जहां पर cranial reconstruction procedure carry out किया गया था by using a laser technique like scanner and video camera. तो यहाँ पर इस पॉइंट में ज़्यादा कुछ समझने का नहीं है, बस आप इतना याद रख लीजिएगा कि जो कंप्यूटराइज्ड रिकंस्ट्रक्शन है जो फर्स्ट टाइम 1980 में कराया गया था, ठीक है। तो ये आपका एक तो पॉइंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी इसमें उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपको ईयर याद रखना है कि कंप्यूटराइज्ड रिकंस्ट्रक्शन फर्स्ट टाइम कब किया गया था, और इससे पहले वाली स्लाइड में जो दो पॉइंट्स थे वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम आगे चलते हैं और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो फेशियल रिकंस्ट्रक्शन आप करते हैं तो उस टाइम पर क्या-क्या चीज़ों को आपको ध्यान रखना होता है। सो, मान के चलिए ये आपका एक स्कल है, ये आपके आई ऑर्बिट्स हैं और ये आपका नेज़ल वाला अपर्चर है। और बेसिकली यहाँ पर आप ये चीज़ नोटिस करिए कि यहाँ पर आपका मैक्सिला तो है लेकिन मैंडिबल वाला जो पोर्शन है वो आपका यहाँ पर एब्सेंट है। तो यहाँ पर मान लीजिए कुछ आपके जो मैक्सिला में जो टीथ्स के लिए गम्स अवेलेबल होते हैं वो वाला पोर्शन है ये। अभी नीचे से यहाँ पर आपको मैंडिबल को इसमें अटैच करना पड़ता है जब आप यहाँ पर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन आप स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर होता क्या है कि जब आप किसी भी स्कल का आपको रिकंस्ट्रक्शन करना होता है तो उसको रिकंस्ट्रक्ट करने से पहले आपको जिस भी इंडिविजुअल का आइडिया लग रहा होता है कि पॉसिबिलिटी है कि ये उस इंडिविजुअल का फेस रहा होगा या ऐसा कुछ रहा होगा, तो उस कंडीशन में करना क्या होता है, उस कंडीशन में आपको उस इंडिविजुअल की जो प्रीवियस इमेजेस होती हैं उनको आपको क्लोज एनालिसिस करनी होती है। अब इमेजेस कैसे मिलेंगी, इमेजेस आपका जो भी आइडिया लग रहा होता है, जो आपको डाउट हो रहा होता है कि इस इंडिविजुअल का होगा, तो आपको उस इंडिविजुअल के प्रीवियस रिकॉर्ड्स, बाकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जब आप करते हैं, उनके घर वर तक जाते हैं, पता करते हैं, तो उससे आपको कुछ उनकी इमेजेस मिलती हैं। तो उन इमेजेस को प्रॉपर एनालिसिस करके उनका प्रॉपर जो टिश्यू डेप्थ वगैरह रहती है उसको मेजरमेंट करने के बाद में फिर आपको यहाँ पर जो रिकंस्ट्रक्शन होता है वो आपको स्टार्ट करना होता है। अब यहाँ पर जो आपको स्कल मिलता है वो भी काफ़ी सारी चीज़ें आपको बताता है जो कि किसी भी इंडिविजुअल की यूनिक होती है। तो अब यहाँ पर होता है क्या है, जो ब्रो रिज होती है, ब्रो रिज क्या होता है, आईब्रो के ऊपर ये जो आपकी ब्रो आईब्रोज होती हैं तो वहाँ पर आपकी अगर हम स्केलेटन की बात करें तो जो स्कल रहता है, जो आपकी स्कल है वहाँ पर आपकी ब्रो रिज अवेलेबल होती है, यानी कि आई ऑर्बिट के जस्ट ऊपर आपका हल्का सा उभरा हुआ सा थोड़ा सा रेज्ड पोर्शन होता है, उसको हम बोलते हैं ब्रो रिज। तो यहाँ पर ये जो ब्रो रिज होती हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं पर्सनल अपीयरेंस को आइडेंटिफाई करने के लिए। उसके अलावा जो आई ऑर्बिट्स होते हैं उनके बीच में डिस्टेंस कितनी है, आई ऑर्बिट का मतलब जो आई के लिए सॉकेट अवेलेबल होती हैं, तो ये जो आपके आई ऑर्बिट्स होते हैं ये वाले, इनके बीच में डिस्टेंस यानी कि ये वाली जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितनी है, ये भी आपको मेज़र करनी होती है। उसके अलावा जो ये नेज़ल चैम्बर चैम्बर है, इस नेज़ल चैम्बर का शेप क्या है, क्या इसका साइज़ है, ये आपको देखना होता है। और यहाँ पर जो आपके नेज़ल बोन्स होती हैं उनका शेप और प्रोजेक्शन क्या है, ये भी चीज़ आपको देखनी होती है। इसके अलावा यहाँ पर जो चिन होता है, चिन आपके होता है मैंडिबल वाले पोर्शन में, तो मैंडिबल वाले पोर्शन में जो चिन अवेलेबल होता है उस चिन की उस चिन की जो फॉर्म है, उसका जो साइज़ है, उसका जो शेप है, ये सारी चीज़ें भी आपको मेज़र करनी होती हैं। और इसी बेसिस पर कुछ आपके पर्सनल आपको आइडिया लग जाता है कि ये कुछ पर्टिकुलरली ये फीचर्स निकल के आ रहे हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि ये फीचर्स पर्टिकुलरली इसी इंडिविजुअल के होंगे। तो इस तरह से आपको पता चलता है कि ये स्कल के पॉसिबिलिटी क्या है किस इंडिविजुअल के होने की, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन से इंडिविजुअल का जो स्कल है वो मिला होगा। अब यहाँ पर जो आपको स्कल मिलता है तो उस बोन्स का यानी कि उस उस स्कल का यूज़ करते हुए जो आर्टिस्ट या फोरेंसिक एंथ्रोपोलॉजिस्ट होते हैं दोनों साथ में काम करते हैं और रिकंस्ट्रक्ट करते हैं फेस को, मतलब जो स्कल है उसके बेस पर आप फेस को बनाते हैं। तो यही जो चीज़ रहती है इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Forensic Facial Reconstruction. और ये जनरली आपका क्ले का यूज़ करते हुए किया जाता है। जो आप रिकंस्ट्रक्ट करेंगे तो उसके लिए जनरली क्ले यूज़ करी जाती है। क्ले का मतलब होता है मिट्टी। ये थोड़ी सी डिफरेंट तरह की होती है लेकिन इसी का यहाँ पर यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर इसके अलावा कुछ 21 ऑस्टियोमेट्रिक मार्कर्स भी यूज़ करे जाते हैं जब आप फेशियल रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। जब फेस को रिकंस्ट्रक्ट करेंगे तो उसके लिए 21 ऑस्टियोमेट्रिक मार्कर्स का यूज़ करते हैं। ये बेसिकली लैंडमार्क्स कहलाते हैं। अब अगर आपने इन लैंडमार्क्स को फाइंड आउट करने में या फिर जब आप मार्कर लगाते हैं टिश्यू डेप्थ के लिए तो उसमें आप कुछ थोड़ा बहुत गड़बड़ कर देते हैं, तो उस वजह से जो आपका फेशियल रिकंस्ट्रक्शन आपको करना है तो उसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। कैसे क्रिएट हो जाती है कि एग्जैक्ट वही आपको फेस यानी कि वही आपको अपीयरेंस नज़र नहीं आएगी जो एग्जैक्टली होनी चाहिए। तो ये यहाँ पर एक थोड़ा सा ड्रॉबैक हो जाता है। इसी वजह से जब आप फेशियल रिकंस्ट्रक्शन करते हैं तो बहुत माइन्यूट से जो चेंजेस आते हैं उनको भी आपको बहुत प्रॉपरली एनालिसिस करनी होती है, क्योंकि जो यहाँ पर स्केलिंग करते हैं, जो मेजरमेंट करते हैं, तो बहुत माइन्यूट माइन्यूट सी जो यहाँ पर मेजरमेंट्स आती हैं आपको प्रॉपर नोटिस करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप उनको इग्नोर कर दें कि बहुत छोटा सा डिफरेंस है तो इसमें कुछ वैल्यू फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। यहाँ पर बहुत क्लोज एनालिसिस की रिक्वायरमेंट होती है। अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं और इसमें जो लैंडमार्क्स यूज़ होते हैं, 21 लैंडमार्क्स जो मैंने अभी आपको बताया, तो वो कौन-कौन से होते हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पर आप इस इमेज में देखिए 1 2 3 करके सारे लैंडमार्क्स की जहाँ पर जो जो पोजीशनिंग होती है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब कहाँ पर क्या होता है उसको समझ लें। यहाँ पर थोड़ा सा आप थोड़ा सा नोटिस करते हुए चलिएगा अपने फेस से, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो आपकी नोज़ है, उस नोज़ जहाँ से आपकी स्टार्टिंग हो रही है नोज़ की, यानी कि इस जगह पर आपकी स्टार्टिंग हो रही है, तो यहाँ पर जस्ट स्टार्टिंग से थोड़ा सा ऊपर, यानी कि जो आपकी आईब्रोज होती हैं उनके जस्ट बीच में और उससे थोड़ा सा नीचे, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन होता है इस पर्टिकुलर पोजीशन पे जहाँ पर टू नंबर की मार्किंग है, ये आपका कहलाता है ग्लैबेला, ठीक है। ये लैंडमार्क का नाम होता है ग्लैबेला और इस ग्लैबेला के ऊपर यानी कि फोरहेड पे थोड़ा सा ऊपर वो आपका कहलाता है सुप्रा ग्लैबेला, ठीक है। तो ये आपकी नंबर टू मार्किंग हो गई। नेक्स्ट यहाँ पर है ग्लैबेला के ही जस्ट नीचे थोड़ा सा आप आ जाइए जहाँ पर आपका नेजल बोन स्टार्ट हो जाती है, वो आपका थर्ड नंबर हो गया, यानी कि नेक्स्ट हो गया आपका नेजियन। और नेजियन के नीचे वो आपको ऐसे नहीं दिखेगा, लेकिन जब आप स्कल देखेंगे तो स्कल में आपको नज़र आता है, तो वो होते हैं आपके नेजल सेप्टम या फिर नेजल्स भी कहते हैं, ठीक है। ये आपके हो गए फोर, यानी कि यहाँ पर इस जगह पर आपका हो गया नेजल सेप्टम। आगे चलते हैं और फिफ्थ नंबर पे है आपका, अब नोज़ जहाँ पर आपकी एंड होती है और जहाँ पर आपका मैक्सिला वाला पोर्शन होता है, तो मैक्सिला का ये जो सेंट्रल वाला पोर्शन होता है जो ज्वाइन करता है दोनों मैक्सिला को, उस पर्टिकुलर पोजीशन का जो सेंट्रल पोर्शन होता है उसको हम बोलते हैं मिड फिल्ट्रम। ये फाइव नंबर हो गया। इसके बाद में मिड फिल्ट्रम के जस्ट नीचे आप थोड़ा सा आएंगे जहाँ से आपके टीथ स्टार्ट हो जाते हैं, मतलब सेंट्रल पोर्शन में ही जहाँ से टीथ आपके स्टार्ट होते हैं, ये आप सिक्स नंबर देखिए, तो वो आपका कहलाता है अपर लिप मार्जिन, ठीक है। तो सिक्स नंबर क्या हो गया आपका upper lip margin, upper lip margin. और अब यहाँ पर नीचे वाले आप जो आपका मैंडिबल होता है, तो उस मैंडिबल की जो जहाँ पे टीथ जहाँ से स्टार्ट होते हैं और जो उसका सेंट्रल पोर्शन होता है, यानी कि ये वाला, यहाँ पर होता है आपका लोअर लिप मार्जिन। जिस जगह पर आपका अपर लिप मार्जिन है मैक्सिला में, वही जगह पर नीचे आप मैंडिबल में आते हैं तो मैंडिबल में आपका आ जाता है लोअर लिप मार्जिन, जहाँ से आपके टीथ स्टार्ट होते हैं। इसके बाद में इसके जस्ट नीचे थोड़ा सा आप आएंगे तो उस जगह पर होता है आपका chin lip fold. Eighth number का जो मार्कर है वो है आपका चिन लिप फोल्ड। इसके बाद में इसी जगह से थोड़ा सा और नीचे आएंगे आप चिन की तरफ, थोड़ा सा नीचे साइड में, तो ये आपका नाइन नंबर का लैंडमार्क हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं मेंटल एमिनेंस। इसको हम बोलते हैं मेंटल एमिनेंस। अब जस्ट आपका जो चिन का बॉर्डर होता है, बिल्कुल एज पॉइंट जो होता है इस जगह पर, बिल्कुल सेंट्रल में ही हम बात कर रहे हैं, तो वो रहता है आपका बेनेथ चिन। ये कहलाता है आपका बेनेथ चिन, टेंथ नंबर का है। तो जस्ट सेंटर से आपको सेंट्रल लाइन में ही सारे के सारे लैंडमार्क्स यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने वन से लेकर के टेन लैंडमार्क्स देखे और ये सारे आपके इसी लाइन पर यानी कि सेंट्रल लाइन पर ही सारे लैंडमार्क्स आपके आ गए। अब यहाँ पर इसके बाद में आगे चलते हैं और इलेवेंथ नंबर की बात करते हैं। तो जहाँ पर आपका सुप्रा ग्लैबेला था, उस सुप्रा ग्लैबेला से थोड़ा सा आप अपने राइट साइड या लेफ्ट साइड में आएंगे, ये दोनों ही साइड दिखेगा, तो ये आपको फ्रंटल एमिनेंस कहलाता है, क्योंकि ये फ्रंटल बोन के ऊपर जो उभरा हुआ थोड़ा सा पोर्शन आपको साइड साइड में देखने को मिलता है। अपने फोरहेड पे चेक करिए तो सेंटर से साइड की तरफ आप आएंगे तो साइड की तरफ आपको काफ़ी सारे थोड़ा सा उभरा उभरा पोर्शन नज़र आता है, थोड़ा सा रेज्ड पोर्शन नज़र आता है, एजेस टाइप का रहता है थोड़ा सा।
तो वो आपका कहलाता है फ्रंटल एमिनेंस। फ्रंटल एमिनेंस के बाद में जो आपकी ब्रो रिज होती है, यानी कि आई ऑर्बिट है, ये आपका आई ऑर्बिट है। आई ऑर्बिट के जस्ट थोड़ा सा ऊपर आप जाएंगे इस जगह पर, तो ये आपका ट्वेल्थ नंबर का लैंडमार्क है और इसका नाम होता है सुप्रा ऑर्बिटल। सुप्रा ऑर्बिटल के बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर थर्टीन्थ नंबर पे, तो जैसे आपका सुप्रा ऑर्बिटल आपकी ऑर्बिट के ऊपर था तो हमने सुप्रा ऑर्बिटल नाम दे दिया। अब उसी ऑर्बिट के नीचे वाले पोर्शन पर, नीचे हो गया ऑर्बिट के, आई ऑर्बिट के, तो वो आपका हो जाएगा थर्टीन्थ नंबर का, जिसको हम बोलेंगे सब ऑर्बिटल, क्योंकि ये आपके ऑर्बिट के नीचे है, आई ऑर्बिट के नीचे है तो सब, आई ऑर्बिट के ऊपर है तो सुप्रा। ठीक है, इतना हो गया। अब यहाँ पर थर्टीन तक हमने बात कर ली है, अब फोर्टीन्थ नंबर पे आ जाते हैं। तो फोर्टीन्थ नंबर का जो आपका लैंडमार्क होता है वो यहाँ पर है, यानी कि किस जगह पर है, जो आपकी आई ऑर्बिट है उससे थोड़ा सा आप नीचे आइए और जाइगोमैटिक बोन, यानी कि जाइगोमैटिक बोन कौन सी होती है, जो आपके चीक्स के लिए बोन्स, बोन अवेलेबल होती है, यानी कि आप आई ऑर्बिट से थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पर जो आपकी नोज़ है, नोज़ के एंड पोर्शन से थोड़ा सा आप मूव करिए बाहर साइड की तरफ, यानी कि ये आपकी नोज़ आ गई, उस नोज़ से थोड़ा सा इधर की तरफ जब आप मूव करेंगे तो आपकी इस पोजीशन पर लैंडमार्क होता है और उसका नाम होता है इंफीरियर मेलर, इंफीरियर मेलर। यहाँ तक हो गया। इसके बाद में फिफ्टींथ नंबर की बात करें तो फिफ्टींथ नंबर कौन सा हुआ, जो आपकी जाइगोमैटिक बोन है, तो उस जाइगोमैटिक बोन का आप थोड़ा सा पीछे की तरफ जाएंगे, ये आपकी जाइगोमैटिक बोन चल रही है, थोड़ा सा मैं क्लियर करके फिर से आपको बता दूं, ये आपकी जाइगोमैटिक बोन है। तो इस जाइगोमैटिक बोन पर जो आपकी चीक्स बनाती है उस वाली बोन पर थोड़ा सा आप पीछे आप जाएंगे। पहले तो आपको मिल गया था फोर्टीन्थ नंबर का लैंडमार्क जिसको हमने नाम दिया इंफीरियर मेलर। इसी से थोड़ा सा और आप पीछे की तरफ जाएंगे तो इस जगह पर आपको मिल जाएगा फिफ्टींथ नंबर का लैंडमार्क जिसका नाम है लेटरल ऑर्बिट। और इसी से थोड़ा सा आप और पीछे की तरफ जाएंगे जो आपका बिल्कुल एज वाला पोर्शन बन जाता है आपके चीक्स में, थोड़ा सा आप चेक करिए अपने फेस पर, जो बिल्कुल साइड में जो बिल्कुल एजेस वाला पोर्शन आ जाता है, सिक्सटीन्थ नंबर का लैंडमार्क है और उसका नाम है जाइगोमैटिक आर्च मिडवे। ठीक है, तो यहाँ तक हमने सिक्सटीन, सिक्सटीन तक के सारे लैंडमार्क्स देख लिए। अब जैसे मैं आपको यहाँ पर सारे लैंडमार्क्स इस साइड में दिखा रही हूँ, सेम वही सारे लैंडमार्क्स आपको इधर साइड में भी देखने को मिलेंगे। तो पहले तो हमने सिर्फ सेंटर वाले पढ़े थे कि सेंटर में कौन-कौन से हैं, उसके बाद में जो आपके राइट साइड में रहेंगे सेम वही लैंडमार्क्स आपके लेफ्ट साइड में भी रहेंगे। तो लेफ्ट और राइट दोनों तरफ के आपको लैंडमार्क्स को प्रॉपर देखना होता है। ठीक है, तो यहाँ तक हमने सिक्सटीन नंबर तक के यानी कि जाइगोमैटिक आर्च मिडवे तक के सारे लैंडमार्क्स देख लिए।
अब हम आगे चलते हैं और हम बात कर लेते हैं 17 नंबर के लैंडमार्क को। तो जो 17 नंबर का लैंडमार्क होता है वो आपके इसी, यही जो आपकी जाइगोमैटिक बोन थी इसी को आप ट्रैक करते हुए बिल्कुल पीछे की तरफ जाइए, यानी कि आई ऑर्बिट का बिल्कुल जो साइड वाला पोर्शन होता है इस जगह पर, यहाँ पर, तो वो बिल्कुल साइड वाला पोर्शन जो है यहाँ पर आपको 17 लिखा हुआ दिख रहा होगा। इस जगह पर आपका होता है 17 नंबर का लैंडमार्क जिसका नाम होता है सुप्राग्लिनॉइड, ठीक है। यानी कि चीक बोन से बिल्कुल आप एजेस तक आ गए थे 16 नंबर तक के लिए, और उसी एज को ट्रैक करते हुए बिल्कुल पीछे तक जाइए, साइड तक, आपके साइड साइड में नजर आएंगे, वो हो जाते हैं आपके सुप्राग्लिनॉइड लैंडमार्क। और ये आपके आई ऑर्बिट के जस्ट पीछे साइड में, यानी कि आई ऑर्बिट के जस्ट इधर इस तरह से आपको दिखेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट है आपका 18 नंबर। तो 18 नंबर के लैंडमार्क का नाम है गोनियन। गोनियन क्या है, अब यहाँ पर आप अपने मैक्सिला को ट्रैक करिए। तो गोनियन के लिए यानी कि 18 नंबर के लिए आपका जो मैंडिबल वाला पोर्शन है उस मैंडिबल को ट्रैक करिए, बिल्कुल आपके ईयर के पास से आप ट्रैक करेंगे और यहाँ पर जो आपका आपको एक एज नज़र आती है आपके मैक्सिला में, यानी आपके मैंडिबल में सॉरी, जो आपने ईयर के पास से ट्रैक किया तो कुछ इस तरह से आपको नज़र आता है। तो ये वाला जो आपका एज है, यानी कि यहाँ से आपने देखा ये वाला जो एज बन रहा है इस तरह से, तो यहाँ पर इस एज पर आपका 18 नंबर का लैंडमार्क होता है जिसका नाम होता है गोनियन, ठीक है। यहाँ तक 18 हो गए। अब इसके बाद में 19 नंबर, 19 नंबर क्या है, इस गोनियन तक तो हो गया। अब गोनियन के बाद में वापस आप आ जाइए मैक्सिला के ऊपर। तो मैक्सिला में क्या था, हमने सेंटर में देखा था आपका इस जगह पर मिड फिल्ट्रम था यहाँ पर, और मिड फिल्ट्रम के जस्ट नीचे जहाँ से टीथ स्टार्ट हो रहे थे वहाँ पर था आपका अपर लिप मार्जिन। अब जो यहाँ पर आपका मिड फिल्ट्रम था उसी से थोड़ा सा राइट या लेफ्ट साइड में जाएंगे, दोनों ही साइड में, तो वहाँ पर आपको नज़र आएगा जो आपका मैक्सिला का बिल्कुल एंडिंग पोर्शन होता है उस जगह पर होगा आपका सुप्रा एम। एम स्क्वायर इसलिए है क्योंकि ये आपका राइट और लेफ्ट दोनों तरफ होगा, तो सुप्रा एम स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद में 20 नंबर की बात करें तो 20 नंबर का लैंडमार्क कहाँ पर है, जो आपके मैंडिबल होता है तो उस मैंडिबल में ही आपके जहाँ पर टीथ्स की एंडिंग होती है, मतलब आपके जो मैंडिबल के जहाँ पर टीथ्स में एंडिंग होती है दोनों साइड से आप देखेंगे तो उस जगह पर, इस जगह पर यहाँ पर आप देखिए, बाकी आप अपने फेस पर ट्रैक करिए तो 20 नंबर का जो होता है इसका नाम होता है ऑक्लूजल लाइन। और यहाँ पर लास्ट है आपका sub M square. Sub M square कहाँ पे है, जिस जगह पर आपका, जैसे हमने बात करी थी मिड फिल्ट्रम के जस्ट राइट या लेफ्ट साइड में, यहाँ पर आपका होगा 18 नंबर, 19 नंबर का सुप्रा एम स्क्वायर। उसी तरह से यहाँ पर आप आ जाइए नीचे मैक्सिला में, जहाँ पर आपका लोअर लिप मार्जिन था उस लोअर लिप मार्जिन से ही थोड़ा सा राइट साइड में यहाँ से आप इस पोजीशन पर आ जाएंगे, यहाँ पर 21 नंबर का लैंडमार्क है, तो यहाँ पर आपका जो लैंडमार्क है इसका नाम है Sub M square, M square sub M square क्यों? क्योंकि सुपरा वाला ऊपर था, सब वाला नीचे है, तो इसलिए ये चीज़ हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर ये टोटल 21 लैंडमार्क्स होते हैं जिसके बेस पर आप पूरा फेशियल रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, फेस का रिकंस्ट्रक्शन करते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ यहाँ पर आपको सारे लैंडमार्क्स कौन से कहाँ पर होते हैं, किस किस जगह पर कैसे कैसे क्या क्या नाम होता है, उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा। और ये सारे लैंडमार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इनकी पोजीशनिंग क्या होती है ज़रूर से आप देख लीजिएगा। बाकी अगर आपके स्कूल कॉलेज खुल गए हो तो एक बार अपने स्कूल में जाइएगा और वहाँ पर जब भी प्रैक्टिकल्स होते हैं तो उस कंडीशन में जब आपको स्कल प्रोवाइड करवाया जाता है एनालिसिस के लिए, तो वहाँ पर ये सारे ही लैंडमार्क्स को नोटिस करिएगा, उनको ढूँढने की कोशिश करिएगा और अपने टीचर से कंफर्म भी कर लीजिएगा। तो इससे क्या रहेगा कि आपको सारे लैंडमार्क्स याद करने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि जब आप खुद से किसी स्कल में सारे लैंडमार्क्स को ट्रेस करेंगे, उनको फाइंड आउट करेंगे, तो आपको बहुत अच्छे से सारे लैंडमार्क्स याद हो जाएंगे। और उसके अलावा आप अपने फेस पर खुद ही से ट्रैक करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि स्कल आपका जो फेस रहता है उसमें इतने ज़्यादा टिश्यूज़ नहीं होते हैं कि आप उनको जो बोन है आप उसको ट्रैक ना कर पाए, तो आप आराम से अपने फेस में ही जो मैंने बताया है जहाँ जहाँ पर वहाँ वहाँ पर आप सारे ही लैंडमार्क्स को ट्रैक करने की कोशिश करिएगा। तो यही सारे लैंडमार्क के बेस पर पूरी प्रॉपर फेशियल रिकंस्ट्रक्शन करना होता है। अभी रिकंस्ट्रक्शन हम करते कैसे हैं तो उसके लिए आपको नेक्स्ट पार्ट आएगा, पार्ट टू, जहाँ पर हम बात करेंगे जो आपका लैंडमार्क, आपके जो फेशियल रिकंस्ट्रक्शन होता है वो कितनी तरह से होता है, उसका क्या क्या प्रोसीजर होता है, तो वो सारा हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, और अगर यहाँ तक समझ में आया है तभी आपको आगे का समझ में आएगा, तो इसके लिए यहाँ तक चीज़ों को बहुत अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। सो अभी इस वीडियो को करते हैं एंड। बाकी इनकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएगी, फेसबुक और इंस्टा को ज्वाइन कर लीजिएगा, वेबसाइट पर ज़रूर से विजिट करिएगा। अभी जो लेटेस्ट आपका नेट का पेपर हुआ था तो उसके सारे क्वेश्चंस मैंने वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं, तो वेबसाइट से जाकर सारे के सारे क्वेश्चंस को एक बार एनालिसिस करिएगा, अपनी प्रिपरेशन देखिएगा, जो भी नया टर्म वहाँ से आपको मिलता है उसको और गूगल पर सर्च आउट करिएगा और फिर उसके नोट्स अपने प्रिपेयर कर लीजिएगा, जिससे आपको आपके नेक्स्ट एग्जाम में आपको बहुत हेल्प होगी, ठीक है। तो इस वजह से पेपर ज़रूर से विजिट करिएगा, आपको वहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चन और उनके आंसर्स अवेलेबल हैं वहाँ पे। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.